दूसर फूल है ग्लेडियोलस। ई फूल जाड़ और बसंत कला में बेस फूल देल और खिलल रौद में इकर पैदावार बेस होल। इकर लगिन माटी रहे चाहिए बलुई दोमट माटी जेकी जीवांश में सा हो और पानी निस्के कर बेस सुविधा हो। उसन माटी बेस रहेल जेकर पीएच मान सात कर आस पास रहे। इकर उन्नत प्रभेद है। यदि इकर से रोरे व्यवसाय करे खोजती तो इकर लगिन बेस किस्म है double Candyman, American Beauty, Jackson Virley, Gold, Jester Her Majesty, White Prosperity. पौधा कर मात्रा या कि कंदा या कि बिहिन जे भी लगायक है उकर कितना मात्रा रहे चाहिए। एक दशमलव छः लाख कंदा प्रति हेक्टर। इकर कंदा होल जेके लगाब रोरे मन एक दशमलव छः लाख कंद प्रति हेक्टर। लगाए कर विधि है कंदा के कैप्टन या कि कार्बेंडाजिम दो प्रतिशत कर घोल में 30 मिनट तक डुबाल पाछे 8 से 10 सेंटीमीटर कर गढ़ा में खोड़ के गढ़ा में कोड़ के लगाए देवें। लगाए कर बेस बेरा है सितंबर से नवंबर और लगाए कर दूरी है 30 से 20 सेंटीमीटर। पटायक गरम कला में हफ्ता में दो धाव और जाड़ कला में एक धाव। माइंद कर मात्रा प्रति हेक्टर में कतना देवा बरोरे मन। कंपोस्ट 20 से 25 टन प्रति हेक्टर, नेत्रजन 170 किलो प्रति हेक्टर, स्फुर 120 किलोग्राम प्रति हेक्टर और पोटास 120 किलोग्राम प्रति हेक्टर। इकर से उपज रोरे मन के मिली दो दशमलव शून्य से तीन दशमलव शून्य लाख फूल प्रति हेक्टर प्रति बरिश। इकर से उपज रोरे के हरेक बरिश मिली दो दशमलव शून्य से तीन दशमलव शून्य लाख फूल प्रति हेक्टर और दो दशमलव पाँच से तीन दशमलव शून्य लाख कंद प्रति हेक्टर, जिकर से अगले बार और रोरे मन लगाब और फिर उकर उपज और इकर से दुगना चौगुना बढ़ी और रोरे मन के फायदा भेटाई।